तो भैया youtube से कमा कमा के पैसे करोड़पति बन गए और करोड़पति बनने के बाद फिर उस पैसे से रेस्टोरेंट खोल लिया और अब रेस्टोरेंट खोल लिया तो अब ऐसा लग रहा है जैसे इनको youtube की ज़रूरत नहीं है। तो जब तो फ़नी बाबू ने फटाक से कह दिया है कि Chalu के जहाँ में आपका स्वागत नहीं है, मतलब ऐसा लग रहा है कि जैसा अब उनको youtube चैनल की ज़रूरत नहीं है। तो चालू तो चालू है, चालू को बहुत अच्छी तरीके से पता है कि रेस्टोरेंट का भविष्य नहीं है, लेकिन अभी youtube का तो है ही, इसलिए फट से सॉरी बुलवा लिया। और ऐसा नहीं लग रहा कि कुछ ज़्यादा ही सॉरी बुलवा रही है आजकल, जब से इसके मम्मी पापा गए हैं, जब से इसको हर बात के लिए सॉरी बुलवा रही है, बात बात पे इसकी चोरी पकड़ रही है। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। चलिए आपको दिखा देते हैं कि कुछ डिफरेंट पहना है, और वो डिफरेंट ये है कि दुपट्टे के नाम पे दुपट्टिया ओढ़ रखी है, ना पीछे से कवर है ना आगे से कवर है। ये तो हिजाबी है, ये भाई पता ही नहीं चल रहा कि हिजाबी बनी ही क्यों है। या तो साफ साफ मना कर दे और सामने आके कहे हिम्मत है तो कि भाई मुझे अब हिजाब नहीं लेना क्योंकि अब मैं पूरी भर पाई हूँ इस चीज़ से। और थंबनेल पे फ़ोटो लगा रखा है भाभी के गले लगते हुए, जबकि पूरा व्लॉग अगर आप देखेंगे तो उसमें एक सिंगल सीन भी नहीं है ये वाला। खुद को बात करते में शर्म आ रही होगी ना टीवी बेचने जाने के लिए, तो अब फ़नी को लेकर गई है क्योंकि वो उसे पता है कि ये काम यही कर सकता है। तो चलो भाई टीवी बेचने के लिए और नया टीवी लेने के लिए फ़नी को साथ में लेकर चलते हैं।
फ्रेंड्स देखो हमें सामान में रखा हुआ क्या मिला, ये पर्स मिला और जो कि हमने कबाड़े के साथ रखा हुआ था।
मतलब इतना महंगा पर्स, इसको कोई वैल्यू नहीं है, जिसको उठा के इसने कबाड़े के साथ रख रखा था, जो कि कैमरा ढूंढते ढूंढते इसको सामान में मिल गया। ओ my God, ये वैल्यूज़ हैं भाई पैसों की। मतलब आप समझ रहे हो, गुच्ची के बैग को इसने ऐसे फेंक रखा है कि जैसे कबाड़ा इकट्ठा करके फेंक रखा होगा, कोई सहूलियत नहीं है इसको औरत को। देखो भाई ये वैल्यू है, मतलब ये फ्री फंड का पैसा है, क्योंकि ज़्यादा कुछ करना नहीं होता, कैमरा उठाना होता है, रिकॉर्ड करना होता है और अपनी ज़िंदगी के बेवकूफ़ी वाली हरकतें जो है रिकॉर्ड करनी होती है, उनको अपलोड करना होता है और बेवकूफ़ लोग जो है उनको देखते हैं और उनको व्यूज़ देते हैं और जिन व्यूज़ से इसको पैसा डॉलर में ये कमाती है, उनसे ये इतनी महंगी महंगी चीज़ें लेती है, उनकी ये कदर है। समझ गए ना आप? खाली शो के लिए लेकर जा रही हूँ, उसमें मेरा सामान नहीं आता, लेकिन खाली बैग लेकर जा रही हूँ, तो शर्म नहीं आ रही? क्यों लेकर जा रही हो खाली बैग? मत लेकर जाओ, इसको भी टांग दो। फिर ख़रीदा ही क्यों था, लिया ही क्यों था, इतना छोटा दिख नहीं रहा था। और वैसे भी ये आप जैसी औरतों के लिए नहीं होता है, ये लड़कियां जो होती हैं ना टीनेजर, ये उनके लिए होता है जो थोड़े बहुत अपने पैसे रख लें, कीज़ रख लें और फिर बस ऐसी टशन में घूमती रहे। आप जैसों के लिए नहीं है जिनको सामान लादने की आदत है दुनिया भर का। और कहती है मैं बड़े पर्स लेती हूँ ना, वो मुझ पर अच्छे नहीं लगते, मम्मी भी कह रही थी बड़े पर्स मुझ पर अच्छे नहीं लगते, तो छोटा पर्स तुम्हारे काम का नहीं है। तो भाई एक काम करो, पर्स ही मत लो, एक काम करो स्कूल का बैग ले लो, उसको दोनों तरफ टांग लो। वैसे भी ले रही थी ना वहाँ पे, वो ले लेती। तो फ़नी ने भी नहले पे दहला दे मारा, स्कूल बैग जैसे तेरी हाइट है ना, इसलिए इस तेरे पे अच्छे नहीं लगते। वाह वाह फ़नी बाबू वाह, क्या मौके पे चौका मारा है। देखा, बिना वजह की घूमने जा रही है, मौसम है सुहाना और घूमने जाने का है बहाना, पॉइंट टू बी नोटेड बहाना, क्योंकि काम थोड़ी ना करना होता है इसको, तो सिर्फ घूमने जाना होता है, व्लॉगिंग करना होता है। भाई एक काम तो इसका रेस्टोरेंट में चल रहा है, इतने इतने सारे लोग रखे हुए हैं, वहाँ से अर्निंग हो ही रही है। हाँ वो अलग बात है कि आधी अर्निंग जो है अपनी ही खुद की होती है, क्योंकि खुद खानदान खाना मंगा मंगा के जो खा रहा है, और आधी अर्निंग जो है वो बाहर से हो जाती है। और एक अर्निंग का ये हो गया तो भाई घूमना फिरना और बहाना। अब रेस्टोरेंट पहुंच गए हैं फ्रिज लेने के लिए। एक फ्रिज है, एक डीप फ्रीजर है, और उसके अलावा भी इनको एक फ्रिज चाहिए, तो रखने के लिए जगह है वहाँ पर। और उसके बाद फिर फुदक के वापस से हम आ जाते हैं रेस्टोरेंट, क्योंकि ताज़ी ताज़ी खीर बनी थी और हमें खाना तो वो बहुत ज़रूरी था। और फ्रेंड्स अब हम नहीं बताएंगे कि हम ये मीठी खीर खा रहे हैं या फीकी खीर खा रहे हैं। फ्रेंड्स सड़क पे खड़े होकर चौचलेबाजी भी करेंगे कि खुद भी हम खीर खाएंगे और अपने ही हाथों से Funny को भी खिलाएंगे, वो भी रोड पे खड़े होकर। अभी इसका घर रेनोवेट हो रहा था भाई, और अब अम्मी का भी घर रेनोवेट होगा क्योंकि वो सेटिंग चेंज कर रहे हैं, इसलिए वो जो रेड कलर के आप बहुत बड़ा सा पेड़ ये आठ हज़ार रुपये का लेकर आई थी, वो लाकर इसने यहाँ पे खड़ा कर दिया, जबकि खड़ा करने की यहाँ पर भी जगह नहीं है, एडजस्ट ही कर रहे हैं उसको, यहाँ करें या वहाँ करें, लेकिन फिर भी उठा लाई है उसको। और क्योंकि हमने अपने रेस्टोरेंट में एक नया प्लेटर जो है इंट्रोड्यूस किया है, तो हम उसको सड़क पे खड़े होकर वहाँ पर बताएंगे, रेस्टोरेंट के अंदर नहीं बताएंगे उसकी डिटेलिंग, हम उसकी सड़क पर खड़े होकर डिटेलिंग बताएंगे जो मैनेजर खड़ा हुआ है वहां पर। और अब हम पक्की सच्ची वाली हिजाबी नहीं है, अब हम नकली हिजाबी हैं, और वो भी नौटंकी वाली हिजाबी हैं। और जहां पर मैनेजर खड़ा हुआ इंट्रोड्यूस कर रहा था और एक चीज़ें बता रहा था पूरी थाल में, वहां पे Chalu Appi के सारे बाल नजर आ रहे हैं। और अब इतने ही बाल नजर आ रहे हैं, लेकिन Chalu Appi उनको ब्लर करना लगता है भूल गई है। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया है। तो मैनेजर हमें बता रहे थे, तो हमने सोचा आप सबको भी दिखा देते हैं। तो उसमें बड़े प्लेटर में लगता है बिरयानी है, चिकन के पीसेस है, कबाब भी है, अंडा भी है, टमाटर गाजर से भी उसको सजाया हुआ है। तो ये जो पूरा बगीचा है ना, हम ये आपको खड़े होकर सड़क पर दिखा देते हैं कि हमने ये बगीचा इंट्रोड्यूस किया है। ऐसे प्लेटर दिल्ली में बहुत बहुत है कई जगह, और ख़ास तौर से शाहीन बाग जहाँ ये जाती है ना, वहाँ पे ये समझ लीजिए वो एकदम एक ऐसा हो गया है कि वहाँ रेस्टोरेंट है। पहले खाना खाने के लिए दिल्ली में जामा मस्जिद के आसपास जाया जाता था, लेकिन अब पब्लिक डिवाइड हो गई है। कुछ पब्लिक जो ज़्यादा करीब पड़ता है तो वो जामा मस्जिद जाती है, और कुछ पब्लिक जाती है शाहीन बाग की तरफ को, क्योंकि वहाँ पर भी बहुत अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट है, बहुत ही अच्छे अच्छे मुगलई खाने के रेस्टोरेंट है, यानी कि आपको हर चीज़ वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स मैं तो थक गई, रेस्टोरेंट में बहुत सारे रोज़ के काम होते हैं, ऐसा लगता है अभी तो ये किया था, अभी ये किया था,
जैसे तुम सारे दिन वहाँ रहकर ये सारे काम ही करती होंगी। और पिज़्ज़ा जैसे देखो बड़ों के साथ बच्चे चले जाते हैं ना और ज़िद करके सामान ले आते हैं, ऐसे हमने Funny ने वहाँ से फ्रिज लिया था और हमने यहाँ से ये सामान ले लिया है। तो इसने एक ले लिया है हेडफोन, जबकि ऑलरेडी इस पास, इसके पास ब्लूटूथ भी है, नेक बैंड भी है, सब चीज़ें हैं। मतलब बच्चे ऑलरेडी घर में सारी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, लेकिन अब इसको गाड़ी में बैठकर जिससे कि खुद के पर्सनल सॉन्ग सुनने हैं, इसलिए इसने ये हेडफोन लिया जिससे कि Funny को बुरा ना लगे, क्योंकि इनको आदत है तेज़ आवाज़ में गाने सुनने का। वाह रे वाह हिजाबी वाह। और हर चीज़ का इसको मजाक बनाना। एक्चुअली ये हेडफोन इसने फर्स्ट टाइम खरीदे होंगे ना, इसलिए इसको पता नहीं है हेडफोन ऐसे ही होते हैं।
फ्रेंड्स मैं तो एलियन लग रही हूँ।
क्या जस्टिफाई किया है खुद को इसने। जुम्मा जुम्मा आठ दिन हुए हैं Funny के रेस्टोरेंट हुए हुए, अभी तो ढंग से पूरी अर्निंग भी नहीं आई होगी और आ भी नहीं रही होगी, रख भी नहीं रहोगे, लेकिन ये तो पिछले एक डेढ़ साल से ये कह रही हमने फ़नी से कहा फ़नी हमें ये दिला दो, हमने फ़नी से कहा फ़नी हमें वो दिला दो, फ़नी ने हमें ये दिलाया, फ़नी ने हमारे लिए ये मंगाया, और वो सारे पैसे इसी के खुद के ही होते हैं। चल झूठी। जबकि पिज़्ज़ा बैठकर बताती है कि छोटे ज़्यादा अच्छे हैं, कंफर्टेबल है, उनको लगा रहा है नहीं मैं तो बड़ा ही लगाऊंगी, बड़े ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। अब क्योंकि इसको ज़िद करके ज़बरदस्ती की खरीदना था, ज़बरदस्ती वाला शौक है ये। करो करो बहन, ये भी पूरे करो, फ्री के पैसे हैं ना तो कुछ भी खरीदो, चाहे फिर वो दोबारा यूज़ में आए ना। और आप इसको एक दो दिन का शौक देखोगे और उसके बाद आप इसको इस्तेमाल करते हुए बिल्कुल भी नहीं देखोगे।
नहीं वो तो छोटा था जो तुम्हें दिया था, नहीं बड़ा दिया था।
वो बता रही है कि मुझे बड़े वाले दिए थे जो अब रेहान ने ले लिए हैं, वो तुमने दिलाए थे मेरे बर्थडे पर और भूल गई है, तो वो ले लेती भाई, क्यों लेकर आई थी तुम्हें नहीं पता तुमने अपने भाई बहनों को क्या दिलाया है, उनके पास क्या सामान है क्या नहीं है। लेकिन पैसा भाई पैसा सोच समझ कर तो खर्च करना ही नहीं है। और ये ये पब्लिक को सिखाती है, यानी कि जितने भी टीनेजर बच्चे या जितने भी औरतें इसका ये व्लॉग देखती हैं वो इसलिए उम्मीदें लगाते हैं अपनी फैमिली से कि जैसे ये खर्चा कर रही है, जैसे ये सूट पहन रही है, जैसे ये सामान खरीद रही है, हम भी खरीदें। बहुत सारे लोग जो है सामान मांगते रहते हैं, हेल्प मांगते रहते हैं, ये पलट कर उनको रिप्लाई नहीं करती है। कभी लोगों ने ये कहा, अब इसने टीवी की बात की तो लोगों ने ये भी कहा हमारे घर में टीवी दे दो, हमारे बच्चों का, हमारा टीवी टूट गया, हमारे बच्चे टीवी मांग रहे हैं। भाई मैं एक बात बताऊं, इतना महंगा टीवी, जबकि ये एक सवा लाख के बीच में आता है ये जो साइज़ है टीवी का, तो ये फ्री में कैसे दे दे, गिव अवे में कैसे दे दे, ये किसी को बीस रुपये ना दे, इतना छोटा दिल है इसका। तो ये भला एक सवा लाख का, चलो अब इसने यूज़ भी कर लिया तो चलो उसके रेट और गिर गए होंगे, सत्तर पचहत्तर तक का हो गया होगा, जो कि फ़नी ने रेट लगाया है। फ़नी ने रेट भी लगा दिया है भाई, समझ लो अब आपने रेट लगा दिया है इतने तक कि अगर आप ख़रीद सकते हो तो ख़रीदने के लिए तो फिर आपको पुराना ही मिला है। अरे नहीं भाई नहीं, जो इनके मुरीद है ना वो इनका पुराना भी ख़रीद लेंगे प्रसाद समझ के कि चलो भाई हमारी चालू अप्पी का है, चालू अप्पी ने इतने दिन घर में इस्तेमाल किया है तो चलो भाई हमारे लिए तो ये चीज़ पूजनीय है, चलो चलो ले लेते हैं। चालू अप्पी आपने सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये बताए, कोई बात नहीं, हम अस्सी हज़ार देंगे और हमें दे दो ये, जाओ जाओ ख़रीदो ख़रीदो टीवी ख़रीदो, ताकि हमारी चालू अपी अपने घर का बचा हुआ काम कर सके, क्योंकि टीवी बेचकर उसको टीवी लेना है और अपना रेनोवेट कराना है घर को। अब इस गंवार को कोई क्या बताए कि हेडफोन हेडफोन की तरह ही होते हैं, फिर चाहे एप्पल के ले लो या फिर बॉस के ले लो या फिर किसी और मेक कंपनी का ले लो।
ये ऐसा क्यों होता है, ये वैसा क्यों होता है,
बच्ची बनना है इसको सिर्फ। अब लो भाई लो, बस अभी हो गई ना इसकी खुशी पूरी हो गई है, सिर्फ घर में लगाऊंगी और कार में लगाऊंगी। और कार में कितनी बार इसको याद रहेगा कि मुझे इसको ये लेकर जाना है, और घर में इसको कितनी बार याद रहेगा। जैसे अभी वो जो गुच्ची का पर्स निकाला था ना, वो फेंक रखा था, ये भी कहीं ना कहीं फेंक ही देगी इसको, फिर भूल जाएगी सालों साल के लिए। जैसे कैमरे को भूल गई थी, जबकि कैमरा कितना काम की चीज़ था, उसको ही रख कर भूल गई थी ये। जैसे हमने कहा है ना, देखो वो बच्चे भी कह रहे हैं, कह रहे हैं कि नीचे दे दो हम लोगों को ये टीवी, तो भाई दे दो ना, अपनी अम्मी के लिए इतना नहीं कर सकती, उन बच्चों के लिए इतना नहीं कर सकती कि क्यों अपना लिए नया खरीद ले, क्यों सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये किसी से मांग रही है, नीचे लगा दो ये टीवी, उनका छोटा वाला टीवी ऊपर लगा लो। चलिए फ्रेंड्स फ्रूट टाइम, फ्रूट खा लेते हैं। तो चालू अपी ये भी बता देते कि फ्रूट काट के किसने रखे हैं। हाँ एक्चुअली अभी चालू तो ये बाहर से आई है ना, तो ये इनकी जो बहन है पिज़्ज़ा, उसने काट कर रखे हुए हैं ये इनके लिए सब तरह के फ्रूट्स कि मेरी अप्पी आएंगी थक हार के बहुत मेहनत कर कर तब मैं उनको ये फ्रूट्स खिलाऊंगी। और फ्रेंड्स अब हमें फ़नी बुला रहे हैं रात के साढ़े बारह बजे। अब हम चलते हैं वापस से रेस्टोरेंट। और हमारे जो मैनेजर का कल बर्थडे भी था, तुम तो रोज़ दिन में दो दो तीन तीन बार जा रही हो, फिर तुमने बर्थडे विश नहीं करा, ओ भूल गई होंगी ना, तो तुम्हें अब याद आया है तो तुम नेक्स्ट डे उसको विश करोगी। और ये देखो भाई, ये होता है सस्ते कपड़े लेने का नतीजा। अपने कपड़े हमेशा अच्छी जगह से लेकर आती है, अपनी अम्मी के कपड़े हमेशा अच्छी जगह से लेकर आती है, लेकिन पिज़्ज़ा के कपड़े ये हमेशा ही उठा के सस्ती दुकानों से खरीदवा के लेकर आती है, जिनका ये बुरा हाल हो जाता है। जिसको पिज़्ज़ा पहनकर खड़ी हुई है और वो ज़मीन घसीट रहा है, मतलब वो पहले जब उसने पहना था तब वो ऊंचा था और उसके बाद वो लटक गया है, ढीला हो गया है या पता नहीं फैल गया है, कैसा कपड़ा लेकर आई है। और वो कह रही है कि ज़मीन पर लटक गया है। एक नज़र जरा स्क्रीन की तरफ मारिए, मैंने स्क्रीनशॉट लगाया है। हंस रही है, मजाक उड़ा रही है। कोई कोई कपड़ा ना अपने आप नीचे हो जाता है भाई, कोई सस्ता कपड़ा होगा तो ही नीचे होगा, ब्रांडेड लोगे अच्छा कपड़ा लोगे तो नहीं होता है वो। एक तो वैसे ही वो अजीब से कपड़े पहनती है, ऊपर से इतना लंबा पहन दिया, वो बिल्कुल बाबा जी लग रही है।
और फ्रेंड्स चलो अच्छा हुआ फ़नी हमें लेने आ गए, चलो दो मिनट की सही हमें ड्राइव तो मिली।
मतलब ये उनको बुलाया गया है स्पेशली कि तुम आ जाओ और हम गाड़ी में बैठ कर जाएंगे और तब रेस्टोरेंट जाया जा रहा है। तो भाई ये इसलिए बुलाया गया था कि जो मैनेजर है, मैनेजर का बर्थडे सेलिब्रेट किया जा सके और कंटेंट शूट किया जा सकते हो। तो इसलिए जब ये पहुंची है वहाँ पर तो ऑलरेडी शटर गिर चुके थे। अभी आप ये देखो साढ़े बारह बजे रेस्टोरेंट के शटर गिर चुके थे और रेस्टोरेंट पूरा खाली था। कोई एक फैमिली थी जिसके साथ ये फ़ोटो शूट करा रही थी। मैं एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, जो स्क्रीन की तरफ देखिए, उसके बराबर में जहाँ पर फ़ोटो शूट का इसका जो भी वो जगह बनाई हुई है उसी के बराबर में शटर गिरे हुए रेस्टोरेंट के। जरा स्क्रीन की तरफ देखिए। और कहने का मतलब यह है कि बारह साढ़े बारह बजे रेस्टोरेंट पूरा खाली हो चुका है, तो फिर ढाई बजे तक फ़नी क्यों जाते हैं भाई घर पर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट डे जब <laughs> नाश्ता बनाने चलती है, आवाज़ को चोट लग जाती है और पता नहीं क्या कर रही है, अंडा गिरा दिया। तो कहता है ये अंडा वंडा क्यों गिरा रखा है, टूट गया फ्रेंड्स। भाई साहब एकदम मुंह देखो इसका, ऐसे मुंह बना रखा है कि जैसे पता नहीं कितना बड़ा नुकसान हो गया, जैसे ने क्या कर दिया हो। अचानक से इसको हो क्या जाता है, इसकी नौटंकियां क्यों शुरू हो जाती है ये समझ में नहीं आता। ये जबरदस्ती का फ़नी ने नाश्ता मांग लिया, इसलिए बिना मन से ये जबरदस्ती उठकर इसको नाश्ता बनाना पड़ा है, इसलिए मूड खराब है और इसलिए तोड़ा फोड़ी मचा दी है इसने किचन में। फ़नी पूछ रहा है ये अंडा वंडा कैसे गिरा रखा है, टूट गया। कैसे टूटा, जवाब नहीं बन रहा है। अंडा फूट गया है, उसको टिश्यू से साफ कर रही है, उसमें बच्चे के रोने की आवाज़ लगा ली। अब इस औरत को कोई ये समझाओ, इसको बिल्कुल अक्ल नाम की चीज़ नहीं है। मतलब बच्चे के रोने की आवाज़ लगा रही है अंडे फूटने पे।
कहीं की कोई सेंस है इसकी? अभी तक सॉरी बुलवाया था भाई, अगला दिन हो गया है और नाश्ता तो सबको दे दा दिया है और बैठ के नमाज़ पढ़ लिए तो दिखा भी दिया कि हमने नमाज़ पढ़ा है और ये हमें कहाँ से आया था हमें याद नहीं है। मतलब कोई किसी ने इतनी मेहनत से शिद्दत से भेजा है कि भाई उसका प्रमोशन हो या कोई भी चीज़ हो, इसको ये भी याद नहीं होता क्योंकि इतने इतने दिन कई बार ऐसा होता है इसको प्रमोशन के लिए आया पड़ा होता है और ये भूल जाती है क्योंकि बहुत बहुत दिन में खोलती है। और फ्रेंड्स नमाज अदा करने के बाद ये नाश्ता कर रही है, अपना ब्रेकफास्ट कर रही है। किसने कहा है कि जो अगर एग ले रही है प्रोटीन के लिए तो एटलीस्ट दस बजे तक ले लो, ग्यारह बजे तक ले लो। भाई ये नमाज अदा करने के बाद ले रही है। अब सोच कर देखो इसने नमाज अदा करी है तो कितने बजे नाश्ता ले रही होगी, तो उसमें चाय ले रही है और अंडे ले रही है। ये इसका नाश्ते का टाइम है, किसी भी चीज़ का कोई शेड्यूल नहीं है। और यही सारी चीज़ें जो है ना ये पब्लिक को सिखाती है, यानी कि आने वाली जनरेशन को ये सारी चीज़ें दिखाती है। अपनी मन मर्जी से खुलकर जियो, किसी की परवाह मत करो, टाइम की परवाह मत करो और अनहेल्दी लाइफस्टाइल जियो। मतलब ना सोने का टाइम है, ना उठने का टाइम है, ना खाने पीने का टाइम है।
तो फ्रेंड्स Funny के लिए तल रही हूँ मैं मखाने और घी तो नीचे नीचे रह जाएगा।
अब इत-, इतनी सेंस नहीं है इसको, उनको चलाना होता है। कहती है
फ्रेंड्स कॉकरोच बहुत ज़्यादा हो गए, कैसे हटाऊं?
अरे बहन अकल की अंधी, गूगल कर और पता कर, पेस्ट कंट्रोल करा, सारे के सारे कॉकरोच गायब हो जाएंगे। पेस्ट कंट्रोल कराओ, सफाई कराओ, अर्बन क्लैप से बुलाकर साफ सफाई करवा सकते हो या फिर पेस्ट कंट्रोल भी करवा सकते हो आप। ये बताना चाह रही है बार बार कि रेगुलर किचन यूज़ होने पर, यानी कि गंदगी रखने पर कॉकरोच हुए हैं। जब से पहले ना तो इसकी किचन यूज़ होती थी और ना ही कीड़े मकोड़े होते थे, और अब सब चीज़ें होने लगी। वाह Chalu Appi वाह, क्या अच्छी तरीके से फुकसाना बाजी को शेड कर रही है। चॉकलेट मोल्ड क्या अब धुले हैं भाई, वो तब से क्या ऐसे ही छोड़ रखे थे भाई। और देखो कितने सारे चॉकलेट मोल्डर, कितना सारा सामान है जो पिज़्ज़ा ने धोकर रखा हुआ है वहाँ पर, यानी कि कब चॉकलेट बनी थी और अब धुले हैं। वाह भाई वाह। और घी डालो, और घी डालो, Funny कह रहा है और घी डालो क्योंकि सूखे हैं ये।
कहती जितना घी डालें उतना पी जा रहे हैं।
तो वो तो भाई पी जाते हैं, मखाने तो ऐसे ही होते हैं। पहली बार तल रही हो क्या पता नहीं है क्या?
और ऐसे खा रहे हो Funny जैसे बाहर वाले सोचेंगे कि इनको खाने को नहीं मिलता।
हाँ तो भाई Funny का रवैया यही होता है। और मैंने भी कितनी बार कहा है कि हर चीज़ को वो ऐसे कर कर दिखाता है या ऐसे साबित करता है कि जैसे उसे पहले कभी खाने को मिला ही नहीं है। घी डालो, घी में रोटी डालो, दाल में रोटी डालो, रोटी पे घी लगाओ और घी के पीछे तो।
और ये देखो अपने आप ही होते जा रहे हैं काले।
कोई काम sabaibrahim का ढंग से नहीं कर सकती। मतलब कहने का बार बार जब भी मौका मिलता है ना, Funny बोल ही देता है कि तू वाकई में किसी काम की नहीं है। और हाँ, body shaming भी की उसने, यही तो कहा कि बैग जितनी तो तू खुद है, मतलब वो हाइट के ऊपर भी बोल रहा है, काम नहीं आता उसके ऊपर भी बोल रहा है। धीरे धीरे अंदर की भड़ास निकलती जा रही है। क्यों? क्योंकि अब मैं टोटली इसके ऊपर डिपेंडेंट थोड़ी हूँ। अब तो मेरा रेस्टोरेंट चल गया है, अब तो मैं काम करता हूँ, अब मैं नल्ला थोड़ी ना हूँ, और अब मैं काम काजी हूँ, ना कि मैं घर बैठा जमाई हूँ। अब मेरा रेस्टोरेंट है खुद का और मैं अपनी खुद की कमाई करता हूँ, तो अब मैं कुछ भी बोल सकता हूँ। और जैसे ही उसने Funny ने ऐसे बोला, ऐसे घूर के देखा भाई, आंखें से जैसे बिल्कुल आंखों से तीर चला देगी, क्योंकि चालू का कोई काम बिना जले बिना कच्चा कुछ हो ही नहीं सकता। मतलब ये फनी के शब्द हैं। ओ my God, मैंने क्या सुन लिया। देसी घी में तलकर मखाने खाने को हेल्दी खाना कह रहे हैं। अगर हेल्दी होते तो उनको ड्राई रोस्ट कर कर तब उनके ऊपर जो भी मसाला चाट मसाला कुछ डालना होता तो उनको ड्राई रोस्ट कर कर खाना होता ना, वो होता हेल्दी। भाई तुम तो देसी घी में उनको सेक सेक के तल तल कर खा रहे हो और फिर कह भी रही हो जितना घी डाल रही हूँ उतना ये ड्राई हो रहा है। मतलब घी के पे घी डालते चले जाओ, डाल तला हुआ खाने को हेल्दी कह रहे हैं। वाह, मखाना है, हेल्दी है, बट ड्राई रोस्ट कर कर खाओ। और अब फाइनली वो आ गई है लेकर राखी, क्योंकि फनी नाराज़ हो गया था, अब घूमने फिरने जाने नहीं देंगे। तो भाई पिज़्ज़ा ने सोचा कि अब तो मेरी सारी चीज़ें ऐसा ना हो कि कम से कम बंद कर देंगे, तो चलो भाई एक राखी तो बांधनी है, चलो राखी ही ले आते हैं। तो वो राखी लेकर आ गई है बांधने के लिए। अब ये नए नए चोचले हो रहे हैं, कहते मुझे गाना सुनाओ। वाओ, तुम मुझे गाना सुनाओगी तभी मैं राखी बंधवाऊंगा। भाई साहब कितना बुरा गाना गाया है। और भाई राखी बांधने के लिए वो ट्रे में कितनी सारी मिठाई निकाल के लेकर आया है। क्या मतलब पूरे मोहल्ले को राखी बांधनी है क्या? एक फनी को ही तो बांधनी है, या फनी सारी मिठाई खा जाएगा? इसको पता है क्या फनी इतनी सारी मिठाई खा लेगा? तो भाई अब एक बार और फिर से body shaming कर दी। कान में पेन लगा रही है कि जो पिज़्ज़ा पेन लेकर आई है, कहती है कि कान में पेन लगा लो, ऐसे कौन लगा के घूमता है, और उसके कान में लग नहीं रहा। तो कहता है तुम्हारा कान छोटा है ना, उसका कान भी छोटा, कद भी छोटा, काम करना भी नहीं आता, सारी कमियां निकालो फनी बाबू बैठ के। पहले से कोट लिखा हुआ है एक मैसेज का जो है वो राखी वाला वो ले आई है, कार्ड ले आई है और कह रही है कि ये लिखा लिखाया है। तो कह रही है पहले से ही लिखा लिखाया है। भाई इतनी सेंस नहीं है उसमें। वो एक सिंगल चीज़ जो कार्ड पर लिखी हुई थी या पता नहीं किसी चीज़ पर लिखी हुई थी, वो पढ़कर बताने में उसको इतनी हंसी आ रही थी और मुझे समझ में नहीं आता पढ़ने की चीज़ में इसको कैसे हंसी आ जाती है। हंसी के बहाने छुपाने की कोशिश करती है जिससे कि मुझसे ना पढ़वाए या ये इस मामले को टाला जाए। इतना भी डर, इतना किस चीज़ का डर है भाई? पढ़े लिखे हो ना वाकई में, या पढ़ाई लिखाई से कुछ प्रॉब्लम है? फनी कहते हैं मैं नहीं बंधवाऊंगा राखी जब तक ये गाना नहीं गाएगी। अब कहती है कि गाना तुम गाओ, मतलब वो कहती है एडिटर से कि तुम गाओ। एडिटर ने साफ साफ बोला वो मेरे भाई नहीं है जो मैं उनके लिए गाना गाऊंगा, वो मेरे जीजा हैं। मतलब उसको भी पता है कि जीजा साले का या जीजा साली का रिश्ता जो होता है वो राखी का रिश्ता नहीं होता है, लेकिन इनको कुछ अलग ही भूत चढ़ा हुआ है भाई। तो मेरे बहुत सारे subscriber ने ये बोला कि ये सिर्फ और सिर्फ भाई बहन के लिए होता है और सगे भाई बहन के लिए होता है। बहुत सारे लोगों ने तो ये भी कमेंट किया कि वो अपने कज़न ब्रदर को भी नहीं बांधते क्योंकि उसको निभाना पड़ता है अच्छे से, इसलिए। और बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि अगर दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं होता है तो कज़न ब्रदर के लिए भी तब बांध सकते हैं, और अगर आप शुरुआत से उसको फॉलो करते आ रहे हो तो। लेकिन जीजा साली का रिश्ता नहीं भाई नहीं, ये हमने ना सुना ना देखा। ये सब अनोखी चीज़ इनके घर में देखने को मिलती है, जस्ट because क्योंकि वो उसको फनी भाई बोलते हैं। चालू गाकर बता रही है, गाकर क्या मतलब वो ऐसे ही बता रही है कि ऐसे गाओ, कि ऐसे तरह से गाना, कहती है तुम गा दो। मतलब इस लड़की में उन्नीस साल की लड़की हो गई है, इसमें इतनी अकल नहीं है कि ये बीवी को पहले भी ये कह रही थी कि तुम बोल दो जीजा, तुम गा दो गाना, भाई हद है इस लड़की में, सचमुच में क्या परवरिश दे रहे हैं ये उन बच्चों को, और किस माहौल में ये बच्चे रहते हैं। चलो मैं गा देती हूँ। तो Funny ने कहा कि तुम मेरी क्या मैं तुम्हारा भाई हूँ क्या? अच्छा भाई, जब ये भैया भैया कहते रहती है, बेटा बाबू सब कहती रहती है, तो या तुम भी जब इसको बेटा बेटा कहते रहते हो तब तुम्हें रिश्तों का ख्याल नहीं आता कि तुम मियाँ बीवी या तुम्हारा शौहर बीवी का रिश्ता है कि नहीं, तुम्हें जो है भैया भी कहना है और नेगलेक्ट भी करना है। अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर लेते हैं अपने रिश्ते को, अब क्या करना है और तब क्या करना है। video ज़्यादा बड़ी हो जाएगी इसलिए मैं इसको यहीं एंड करती हूँ। बाकी के पॉइंट्स हम नेक्स्ट पॉडकास्ट में कवर करेंगे। तो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइएगा, और आपकी क्या राय है वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।